नमस्कार, मैं शिवांगी, आप देख रहे हैं JMD Khabar. केंद्र सरकार की उपेक्षा से परेशान होकर भारतीय टेलीकॉम एम्प्लॉइज यूनियन के अफसरों और कर्मचारियों ने 10 सूत्री मांगों को लेकर हजरतगंज स्थित पीएमजी ऑफिस पर प्रदर्शन किया। आपको बता दें कि सरकारी कंपनी BSNL को 5G और 4G स्पेक्ट्रम तुरंत आवंटित कराने की मांग की है। BSNL की सेवाओं और नेटवर्क में सुधार किया जाए ताकि ज्यादा से ज्यादा उपभोक्ता इसका लाभ ले सकें। ज्ञापन में उद्योगों की सुरक्षा, राष्ट्रीय हितों की चिंता एवं कर्मचारियों के आर्थिक हितों के बारे में मुख्य रूप से मांग रखी गई है। कर्मचारियों के मुताबिक प्राइवेट कंपनियों को पहले स्पेक्ट्रम आवंटित कर दिए जाते हैं, जिसके चलते वो कंपनियाँ भारी भरकम मुनाफा कमाती हैं। सरकारी कंपनी होने के बावजूद BSNL के साथ दुर्व्यवहार किया जा रहा है और जहाँ सबसे पहले स्पेक्ट्रम मिलने चाहिए उसकी अनदेखी की जाती है।
आज पूरे देश में भारतीय मजदूर संघ का जो ये संगठन है, भारतीय टेलीकॉम एम्प्लॉयज यूनियन, ये पूरे देश में आज भोजनावकाश के समय प्रदर्शन कर रहा है। उसके पीछे एक प्रदर्शन का तर्क क्या है? सरकार भी जागे, मैनेजमेंट भी जागे और जनता भी जागे। BSNL की जो सेवाएँ हैं आज आम आदमी तक, जिसके नाते डेटा से लेके काल सब जनमानस तक सुलभ है, वो BSNL की हालत इतनी दयनीय हो गई है इस मैनेजमेंट के नकारापन के नाते। हमेशा समाज में तीन पक्ष होता है, एक सरकार होती है, एक मैनेजमेंट होता है, एक रिप्रेजेंटेटिव होता है। आज बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि BSNL का कर्मचारी गुमराह है और जिसको कोसना चाहिए, इसको कोसना चाहिए, उसकी जो सरकार है वो यूनियन है, अपनी रिकॉग्नाइज यूनियन को न कोस करके मैनेजमेंट और सरकार को कोस रही है। आज 2000 में जब से BSNL बना तब से ये वामपंथी, दामपंथी, नाकामपंथी, इन सब लोगों ने सरकार की नीति का विरोध करके कर्मचारियों को बरगलाने का काम किया और वही सेवाएँ स्वयं ऑप्ट किया। अभी ताजा उदाहरण देखिए, 2019 में जब बीआरएस आया तो इन वामपंथियों ने कहा ये बीआरएस बहुत खतरनाक है, लेकिन आज जिस प्रदेश में अपनी कॉन्फ्रेंस हो रही, जहां अपनी मीटिंग हो रही है, उस प्रदेश के जो वामपंथी यूनियन के प्रमुख लोग थे, जो उनके प्रदेश महामंत्री थे, दूसरे यूनियन के अध्यक्ष थे, उन लोगों ने बीआरएस का लाभ लिया, एम्प्लाई को कहा न लो। जबकि भारतीय मजदूर संघ के लोगों ने कहा एक अच्छा पैकेज है, कंपनी का रिवाइवल हो रहा है, इसके तहत अठहत्तर हजार लोग गए। सरकार से ये मांग है ये मॉनिटर करे और जनता इस बात को जागे कि हमारी सरकार, हमारे प्रतिनिधि तो हमारी यूनियन की नेता है। आज हमको महीनों वेतन नहीं मिलता है, दो दो महीने इंतजार करना पड़ता है।
रेवेन्यू आने के बाद 1200 से 1400 करोड़ रुपए पर मंथ का रेवेन्यू BSNL कंपनी का है और पूरे देश के कर्मचारियों का साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए वेतन है। सीएमडी BSNL वेतन को रोके हैं, इसका जिम्मेदार कौन? इसका जिम्मेदार मान्यता प्राप्त यूनियन है। ये दोनों यूनियनों का नाकामी है और इसी के नाते ये एक नारा नया दिए हैं A U A B, all union trade association, जबकि भारतीय मजदूर संघ BSNL में तीसरे नंबर का यूनियन है। एफ एन टी ओ जो कांग्रेस की यूनियन है वो इसमें शामिल नहीं है। तमाम ऐसे घटक नहीं शामिल हैं जो मान्यता के प्राप्त पे नाम पे वामपंथी यूनियन है, वो कर्मचारियों के साथ विश्वासघात कर रहे हैं, उनका शोषण कर रहे हैं।
फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए JMD Khabar के साथ। नमस्कार।